नमस्कार किसान भाइयों, आज जो स्थिति है वो बड़ी ही भयानक है। सरसों के फसलों और दूसरी फसलों के लिए बहुत ही नुकसानदायक है। ये देखिए, पाला जम चुका है। सर्दी का बम्पर कहर जो है वो आप यहाँ देख सकते हैं। बेहद ख़तरनाक स्थिति है दोस्तों। ये पाला पूरी तरह से बर्फ़ के रूप में यहाँ जमा हुआ है और जो ये सर्दी का पहला पाला इस समय पड़ा है, जिसकी अब की बार ये सोचा जा रहा था कि भारी बरसात हुई है और इसी के कारण शायद पाला अब की बार कम पड़े, लेकिन स्थिति बिल्कुल उलट है। और ये दक्षिणी पश्चिमी haryana के अंदर के हालात हैं। और इस तरह अगर ये पाला दो या तीन दिन लगातार अगर पड़ गया तो सरसों की फसल पूरी तरह से बर्बाद ही समझें आप, क्योंकि इस समय फूलों पर है सरसों और पाला ये देखिए पूरा मिट्टी के ऊपर जमा हुआ है, कड़क है। ये देखिए भयानक स्थिति है। और और जो दूसरी फसलें हैं उनको भी भारी नुकसान है। ये देखिए फसलें तो पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी हैं दोस्तों। अगर ये लगातार इसी तरह से पड़ता रहा, क्योंकि आज पहला दिन है पाले का, और हड्डियों को जमा देने वाली ठंड यहाँ आप देख सकते हैं। ये देखिए पूरा कोई भी ऐसा घास का एक तिनका भी नहीं बचा जो पाले की चपेट में ना आया हो। और अभी आप सरसों की तरफ देखेंगे, सरसों की तरफ मैं आपको ले चलता हूँ। ये देखिए पूरा मिट्टी, ये देखिए ये सरसों दोस्तों जो आप देख रहे हैं, ये मुझे नहीं लगता कि ये बच पाएगी, क्योंकि ये फूलों के ऊपर है और यहाँ कंडीशन ये रहती है सरसों की कि इसे पाला नहीं मारना चाहिए। ये देखिए बैंगन की फसल है और उस पर भी भयानक रूप से पाला है दोस्तों। ये देखिए पूरा मिट्टी के ऊपर जो है ये बर्फ़, कांटेनुमा बर्फ़ जमी हुई है। ये देखिए इससे ज़्यादा तो क्या होगा, ये पूरा हिमखंड बना हुआ है। पेड़ पौधे पशु पक्षियों सभी के लिए ये बहुत ख़तरनाक होता है। ये देखिए छोटी फसलें हैं उनको तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान है।
ये देखिए, पूरा बर्फ़ जो है यहाँ जमा हुआ है। किसान भाइयों, आप ज़्यादा से ज़्यादा ह्यूमिक एसिड का इस्तेमाल करें। अगर फ़सलों को पाले से बचाना है तो प्राथमिक तौर पर आप पानी की व्यवस्था करें, पानी दें पौधों को। अगर पानी की व्यवस्था नहीं बन पाती है तो कोशिश करें ह्यूमिक एसिड या जो भाई ऑर्गेनिक कर रहे हैं या जो भी ऑर्गेनिक नहीं भी कर रहे हैं, उन लोगों के लिए भी मैं आपको बता देता हूँ। आप उपलों जो आपके घर में गायें या जो भी गोबर होता है, ताज़ा गोबर नहीं होना चाहिए, बहुत पुराना गोबर होना चाहिए, करीबन दो साल या डेढ़ साल पुराना। उसको भिगो करके और उससे निकला हुआ जो ह्यूमिक एसिड है, यानी उसका कलर चेंज हो जाएगा और उसके तुरंत बाद जो है आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। दो तीन घंटे आप भिगो करके छोड़ें और उसके बाद उस ह्यूमिक एसिड का प्रयोग स्प्रे के रूप में करें। उस समय आपको ये बता देता हूँ कि करीबन 50 परसेंट फ़सलों को बचाया जा सकता है। ये देखिए, यहाँ भी पूरी तरह से जम गया है।